पब्लिक टीवी आपकी आवाद उनकी रोजी रूटी पर किसी भी प्रकार का संकट कुदपन ना हो पूर में भी ये निश्चे किया गया था कि फुटपेरी वेलफेर एस्विसेशन के सदस्यों को एकता द्वार से गान्धी पार्क तक विवस्थित किया जाएगा सभी 126 सदस्यों को एक समान तिस्थान दिये जाने की मांग की गई और किसी के साथ भी नाइनसाफी की बात हुई सभा में जलादक्ष दीपाक अगरवाल ने कहा कि किसी भी व्यापारी का उत्पिलन बरदास्ट नहीं किया जाएगा सभा में चेर्मेन नरेश अगरवाल ने भी अपने विचार रखते हुए कहा कि किसी की रूजी रूटी नहीं छीनी जाएगी सभा में कमल कुमार, जैदेज सिंग, स्वेराज सिंग, फ़हीम भाई, रईस, आसिफ अली, दिलीब छावडा, शेकर कश्यप, कोमल, बलबीर सिंग, राम उतार सैनी, दिवाकर, सहित, बड़ी संख्या में और भी लोग मौजूद रहे ख़ड़ाया तो सहीए कोई बात नहीं, लेकिन हमारी जो बीजेटी की गौर्ल्मेंट चाहती है, वो दो-तिन साल से यह चाहती है, जबसे हमारे मोजी जी आ हैं, कि एक बेंडर कमीटी उन्होंने बनाई है, और बेंडर कमीटी में उन्होंने यह तेकरा है, कि जो भी फड गड़ लगा है, यह फर लगेंगी कमपनी वाग में, गानी मोजी उतार, और जो भी फर लग रही है, बुझ भी जबस दियार में बो लगेंगी, इसर जिगल करपानी में तो चुलाया है, पट्टी है, वापर खाली पड़ी हुई है, लेकिन बेंडर कमीटी के आच-ज़ं पटकर रखा है, और फुगल पटकर रखा है, अब सोचना ही है, कि अगर हम सो दुगांदारों को हड़ाते हैं, तो सो दुगांदारों का मतना है कि तरीव यह फ़यार लोग उसरे बेपासर हो जाएंगी, इनके पाच बच्चे हैं, बाइफ हैं, परिवार हैं, माभाप है तो सबसे पहले हैं, इसोचना चाहिए है कि अनित लोगों को और महापोर जी को कि उन लोगों को बैपार के क्या होगा, उन लोगों को अगरत कैसे चलेगा, और क्यों नहीं बेंडर कमीटी का जब उपर से अधेस आचुए है, सेंटर गोल्मेंट से पैसा आचुआ है, तो अगर जोगों को अगरते हैं, तो यह लोगों हमारे पास सहाईता के लिए और मैंने इनको अखासन दिया है कि हम आज करेंगे तो आगे क्या रहेगा आगे अज़ने का है हम 126 अगों को एजश करेंगे बेंडर कमीटी में और उन्हें जहां पज़ेंगे और उसके लिए उ हम तो इसाफ को उसे मिलेंगे पर सभी मैंने रहें अगर कि लिए अगर यह पात नहीं चुट पूराना जा रहा है क्यों पूरे नगा निगम या माबोर पूरा नहीं कर रहा है पब्लिक टीवी आपकी आवाद